Hello everyone, welcome back to Aparchit Exam Warrior. I hope आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। Your preparation is going very well. And जय Shri Krishna, good evening everyone. And first congratulation to every everyone. भाई मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आपके सामने एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपका वेट कर रही है बच्चे। आप लोग बहुत टाइम से, जो मेरे बहुत सारे प्यारे बच्चे हैं जो वेट कर रहे थे कि सर अब क्या करें, हमारे सामने कोई एग्ज़ाम नहीं है, तो उनके पास बहुत सारे मैसेजेस मेल्स मेरे पास भी आ रहे थे कि सर नेक्स्ट क्या करें, समझ नहीं आ रहा है। बहुत टेंस थे बच्चे। तो फाइनली गॉड ने आपकी सुन ली है और क्लर्क आपके सामने है बच्चे। बट that time आपको अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट देना है बच्चे, अपने वीक पॉइंट्स पर वर्क करना है, खुद को इम्प्रूव करना है, सारी चीज़ें इस बार जी जान लगा दो भाई, प्लीज़ अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट दीजिए और दिन रात एक कर दीजिए। डेफिनेटली आप लोग सिलेक्टेड होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। I know very well कि जो भी एग्जाम्स में आप लोग फेल हुए हो, ठीक है, मैं डायरेक्ट बोलता हूँ कि फेल हुए हो या फिर आप क्वालिफाई नहीं कर पाए हो, ठीक है, तो वो डायरेक्टली एक चीज़ मैं ये कहना चाहता हूँ कि उसमें आपको पता लगा होगा कि आपका वीक पॉइंट क्या है, your weak point बच्चे, उस पर वर्क करना है आपको, ठीक है। अगर आप उस पर वर्क कर लेते हो आपका एग्जाम कहीं नहीं जाएगा, ट्रस्ट मी, आप डेफिनेटली बहुत अच्छे से करोगे। और ये लिख लीजिए कि आपकी जो स्माइल है ना, वो आपकी फैमिली की स्माइल एक बहुत बड़ी स्माइल बन जाएगी, नो डाउट, ठीक है। तो ध्यान रखना है क्योंकि SBI Clerk मतलब आपके लिए एक स्माइल लाया है बच्चे, ठीक है, ये ठीक है, कुछ खास नहीं बना बट आप समझिए फीलिंग्स को, ठीक है। बट मैं बहुत खुश हूँ आप सबके लिए क्योंकि आप फाइनली आपके सामने एक वंस अगेन कह सकते हो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी। और सबसे बड़ी बात बच्चे, टोटल वैकेंसी, ठीक है, junior associated exam State Bank of India junior associate exam 2023 आपके सामने with smile, clear. Total vacancy आपके सामने बच्चे 8773, ठीक है, because ये लास्ट कह सकते हो, लास्ट 2018 के बाद, 2018 के बाद सबसे ज़्यादा वैकेंसी है बच्चे, मतलब छः साल में, छः साल के बाद आफ्टर सिक्स ईयर, ठीक है, ये इतना अमाउंट में वैकेंसी आपके सामने है। तो बहुत बड़ी वैकेंसीज आपके सामने वेट कर रही है बच्चे, बट आपका एफर्ट चाहिए, आपका हार्ड वर्क चाहिए, आप अपना एफर्ट दीजिए, आप किसी के लिए मत करिए, आप अपनी फैमिली के लिए करिए, बिकॉज उनको आपकी सक्सेस का सबसे ज़्यादा वेट है बच्चे। आपकी सक्सेस के लिए वो कितना झेलते हैं ना, उसको फील करिए, और उसको अगर आप फील करते हो, आप ट्रस्ट मी डेफिनेटली आप उनको करके दिखाओगे। बस उनके लिए करिए, क्योंकि वही आपकी ज़िंदगी के सबसे बड़े कह सकते हो गॉड हैं, no doubt. So for please do it, hurry up guys. अब रुकिए मत, अब लग जाइए, और जो टाइम बचा है दिन रात एक कर दीजिए भाई, कुछ करके दिखाइए। क्योंकि अगर आप अब भी शांति से बैठे हो ना, ट्रस्ट मी, फिर दोबारा चांसेस नहीं आएगा। इसी तरीके से नेक्स्ट ईयर भी जाएगा, अगेन एंड अगेन यही कह सकते हो सेल्स चलते रहेंगे और आप वहीं के वहीं रहेंगे। हर एक गलत चीज़, हर एक चीज़ को रिमूव करिए अपनी लाइफ में जो आपको डिस्टर्ब कर रही है, जिससे आप डिस्टर्ब हो रहे हैं। आगे बढ़िए और इसकी तरफ जाइए और दिन रात एक कर दीजिए, क्योंकि कंपटीशन हाई है, इसमें कोई शक नहीं है। बट अगर आप अच्छे से मेहनत करते हो तो आपके सामने कोई कंपटीटर नहीं आएगा, आप डेफिनेटली करके आओगे, ठीक है। So I trust you guys, because आप लोग कर सकते हो, इसमें कोई डाउट नहीं है। बस खुद पर ट्रस्ट बनाइए, डेफिनेटली करोगे। भाई ज़्यादा लेंथ ही हो जाएगा अगर मैं ज़्यादा बोलूँगा, ठीक है, वरना कहोगे कि आते ही सर इतना सारा बोल दिए, ठीक है। बट आप मेरी फीलिंग्स को समझिए, ठीक है, मैं क्या कहना <laughs> चाहता हूँ, ठीक है। तो मोड ऑफ एप्लीकेशन बच्चे ऑनलाइन रहेगा, मोड ऑफ एग्जाम ऑनलाइन होता है, you know very well. And total vacancies 8283। भाई टोटल वैकेंसीज यहाँ इतनी है, यहाँ पर इतनी है, ऐसा क्यों, व्हाट इज़ द रीज़न? तो मैं आपको बता दूं बच्चे कि ये जो आई हैं, ठीक है, ये ऑब्वियसली इतनी आई हैं 8283 जो आई हैं, ठीक है। इसके बाद जो इतनी आने के बाद क्या हुआ है बच्चे, इसमें, इसमें बैकलॉग जो वैकेंसीज हैं 400 बैकलॉग, 400 प्लस बैकलॉग बच्चे जो वैकेंसीज हैं, ठीक है, बैकलॉग वैकेंसीज इसमें ऐड कर दी हैं, ठीक है। कहीं आप लोग सोचो भी कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। तो वो ऐड होने के बाद ये 8773 हो गई हैं, क्लियर है। बैकलॉग वाले हैं 400 प्लस, ये ध्यान रखना, ठीक है। आगे डिस्कस करेंगे, डोंट वरी। इसमें हम बच्चे डिस्कस करेंगे, कट ऑफ डिस्कस करेंगे, ठीक है, कट ऑफ, ठीक है, क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन, ठीक है बच्चे। और देखो क्वालिफिकेशन, एज, क्लियर, एज हो गया, ठीक है बच्चे। और वैकेंसीज स्टेट वाइज वैकेंसीज, ठीक है। और बच्चे इसमें करेंगे हम क्या, एग्ज़ाम का पैटर्न, एग्ज़ाम पैटर्न बच्चे, ठीक है, एग्ज़ाम पैटर्न। एंड इसमें डिस्कस करेंगे फुल स्ट्रेटेजी, ठीक है। फुल स्ट्रेटेजी किसके लिए बच्चे, SBI Clerk के लिए जीए के साथ, जीए का कैसे रीड करना है, कैसे फॉलो करना है, कहाँ से फॉलो करना है, ठीक है, वो सारी चीज़ें जीए कैसे पढ़ना है, क्योंकि लास्ट में आके आप यहीं पर रह जाते हो, मेंस में पहुँचते पहुँचते, मेंस में पहुँचते हो मेहनत करके, फिर ये आपका एक वीक पॉइंट बन जाता है। सो इस पर वर्क करने की ज़रूरत नहीं है, इस पर मैं हूँ आपके लिए ऑलवेज यहाँ पर, ठीक है, don't worry. But जो मैं कहूँगा वो आपको फॉलो करना पड़ेगा, डेफिनेटली कोई सिलेक्शन आपका नहीं रोक सकता। मैं डेफिनेटली 100% गारंटी के साथ आपके साथ खड़ा हूँ और 100% आपको मैं शो कराऊंगा कि क्वेश्चंस क्या थे। आपको वीडियोस जो भी प्रोवाइड करूंगा कंटेंट, उससे बाहर नहीं जाने दूंगा। जस्ट ट्रस्ट मी, आपको कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर है? I hope clear होगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, ज़्यादा लेंथ ही हो जाएंगी चीज़ें। अप्लाई डेट 17 है बच्चे, ठीक है, और कब तक होगा 17, तो ये होगा बच्चे 7 दिसंबर तक। क्लियर है? तो ध्यान रखना है आपको 17 से 7 तक होगा, तो आप 20 या 21 तक इसको फिल कर देना, ठीक है बच्चे, क्योंकि थोड़ा सा आप जब इसको फिलअप करोगे, आप जब इसको फिल करोगे please read it carefully and पहले अच्छे से सारी चीज़ें देख लेना, जो समझ नहीं आए उसको गलती मत करना जब तक आप कुछ एक दो वीडियो देख के चीज़ें क्लियर ना कर लो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जल्दी से जाएंगे और जल्दी से कुछ ना कुछ कर गलतियां कर देते हैं। कई बार वो डिक्लेरेशन में गलत पेन यूज़ कर लेते हैं, कभी रेड कभी ब्लू, इस तरीके की चीज़ें, ठीक है। तो वो चीज़ मैं आपको कोशिश करूँगा मैं प्रोवाइड कर दूँ एक वीडियो में कि भाई कैसे भरना है। अदरवाइज़ कहीं ना कहीं कोई ना कोई यूट्यूबर आपको बता ही देगा किसी न किसी प्लेटफॉर्म पर, वरना मैं बता दूंगा, कोई इसमें इतना बड़ा इशू नहीं है। बट इतना ध्यान रखिए बच्चे कि इस चीज़ को आपको फॉलो करना है कि भाई ट्वेंटी या सॉरी ट्वेंटी से ट्वेंटी या ट्वेंटी फर्स्ट तक आप इसको भरिएगा, ठीक है, अच्छे से डिटेल के साथ, कुछ भी रॉन्ग नहीं करना है, क्योंकि ये आपका कह सकते हो भाई आपका सपना है, ठीक है, ठीक है, आपका एम है, आप इसको ज्वाइन करने के लिए आपने बहुत वेट करा है, तो इसमें कोई भी छोटी मोटी गलती नहीं करनी है। क्लियर? नेक्स्ट चल लेते हैं बच्चे, प्री एग्जाम जनवरी 2024 बच्चे, मेंस फरवरी में होगा, ठीक है। और एग्जाम फेज बच्चे टू रहते हैं। प्रीलिम्स जो बच्चे जो होता है वो क्वालिफाई के लिए होता है, क्वालिफाई के लिए, ठीक है, क्वालिफाई। एंड जो मेंस रहता है बच्चे, मेंस मेंस जो रहता है वो मेरिट बेस पर रहता है, ठीक है, मेरिट पर। क्लियर है? Official site S B I dot com dot in careers slash careers. Clear है? नेक्स्ट चल लेते हैं भाई, ताकि सेशन ज़्यादा लेंथ ही ना हो। आप कहोगे सर इतना सारा तो बोल देते हो आप, बट क्या करूं भाई, मैं मजबूर हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की नर्वसनेस मैं देख रहा था कंटिन्यू, इसलिए मैं थोड़ा सा कह सकते हो घर आने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि आपको फील हो कि हाँ भाई अब तो करना ही है। क्योंकि भाई मेरे को भी फील होता है, क्योंकि आप लोग मेरे पास आते हो किसी एक बेस के साथ आते हो और फिर सडन आपका नर्वसनेस देखते हैं कि सर मेरा नहीं हुआ, तो वो जो फीलिंग है ना मुझे भी हर्ट होती है, क्योंकि आप यहाँ आओ और फिर अपना इतना टाइम दे रहे हो, बहुत सारी चीज़ें हैं भाई, ठीक है।
कुछ इंपॉर्टेंट डेट है बच्चे, ठीक है। क्लर्क नोटिफिकेशन जो आउट हुआ बच्चे कल हुआ था 16 नवंबर को, ठीक है। और SBI Clerk notification online जो बच्चे 17 से स्टार्ट है और ऑनलाइन एप्लीकेशन क्लोज 7 दिसंबर तक हो जाएगा। तो आप, मैं फिर से कह रहा हूँ 20 से 21 को ये फिल कर देना। और इसको फिल करने के बाद आपके पावर एक बिल पावर कह सकते हो क्रिएट हो जाएगी कि अरे भाई वाह, हमने भाई SBI fill up कर दिया है और भाई अब तो पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपके अंदर घुस जाएगी, तो उससे आपके माइंड एक्टिव होगा और आप अच्छे से आगे को ग्रो करोगे कि हाँ भाई अब इसके साथ जाना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले ज़्यादा लेट मत करना, नहीं तो फिर 10-15 दिन आप ऐसे निकाल दोगे, ठीक है, तो वो नहीं करना है, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट तक आप उसको फिलअप करिए, उसके बाद आराम से आपके माइंड में एक एक्टिव हो जाएगी चीज़ कि हाँ भाई अरे एग्ज़ाम मैंने फॉर्म फिल कर दिया, मेरा एग्ज़ाम है, मुझे स्टडी करनी है, क्लियर है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा कह सकते हो कि आगे को ले, आगे लेकर जाएगी, क्लियर। नेक्स्ट बच्चे प्रीलिम्स एडमिट कार्ड अवेलेबल जो हो जाएगा वो ट्वेंटी सेवन दिसंबर तक अवेलेबल हो जाएगा। तो भाई दिसंबर एडमिट डाउनलोड में 4-5 दिन तो लेते हैं, 3-4 दिन, तो उसके बाद हो सकता है जनवरी में ये क्लर्क का हो जाएगा, क्लियर है, ठीक है। प्रीलिम्स हो जाएगा और मेंस जो रहेगा बच्चे फरवरी में रहेगा, क्लियर। नेक्स्ट देख लेते हैं स्टेट वाइज वैकेंसीज है बच्चे, ठीक है। ये सर्कल है बच्चे, ठीक है, कि गुजरात के हर किसी किसी स्टेट के सारे जो सर्कल्स हैं, ठीक है, वो सर्कल्स मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, जैसे अभी हम देख लेते हैं फर्स्ट बच्चे गुजरात में जो है सबसे ज़्यादा वैकेंसीज हैं 820, मतलब 820 वैकेंसीज हैं बच्चे, ठीक है। तो आपको वो कहते हैं ना बच्चे कि कई बार अगर आप इमेजिन करिए कि भाई आप किसी अदर स्टेट से डाल रहे हो फॉर्म को, फिलअप कर दिया आपने, तो वो लैंग्वेज का इशू होता है, तो आपको वो लैंग्वेज आना ज़रूरी है। अगर आप आंध्र प्रदेश में, आंध्रा में हैं या फिर आप गुजरात में बच्चे, अगर आप गुजरात से फिल कर रहे हो तो आपको गुजराती आनी चाहिए, अदरवाइज़ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एग्ज़ाम क्वालिफाई होने के बाद आपको टाइम मिलेगा, ठीक है, थोड़ा सा सीखने के लिए, ठीक है। लिखना भी आपका ज़रूरी है, बोलना भी ज़रूरी है। कह सकते हो जैसे अगर आप हिंदी अच्छे से जानते हो, ठीक है, तो हिंदी जैसे आपको आती है लिखना पढ़ना बोलना, तो आपको गुजराती भी इन तीनों चीज़ों को फॉलो अप करता है कि भाई ये चीज़ें आनी चाहिए, क्लियर है ना। तो ये हो जाता है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, आप लोग कर लोगे, मुझे भरोसा है, ठीक है। आप अगर अदर स्टेट से भी जा रहे हो तो करिए, अदरवाइज़ भाई सब स्टेटों में अच्छी वैकेंसीज हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। थोड़ा खुद पर भी हौसला बनाए रखिए, क्लियर है। तो ये ध्यान रखना कि इस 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 तरीके की चीज़ों में कोई इतना बड़ा इशू नहीं होता है, बट होता है, थोड़ी दिक्कत होती है भाई अगर हम बच्चे हैं और छोटा बड़ा अगर हम स्टार्टिंग से पढ़ते हैं तो थोड़ा सा हार्ड तो लगता है ना स्टार्टिंग में। तो अब तो आप एक्टिव हो, थोड़ी सी चीज़ें आपका माइंड इतना एक्टिव है तो बहुत जल्दी कर लोगे, ठीक है। तो उसमें टाइम मिलता है, 2-3 महीने जो भी लगता है, ठीक है, तो वो आप कर लोगे आराम से, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बच्चे।
नेक्स्ट देख लेता हूँ, गुजरात में बच्चे आपको 820 था, ठीक है। आंध्र प्रदेश में याद रखना है 50 है, कर्नाटका बच्चे 450 है, ठीक है भाई, ये गोल्डन है कह सकते हो भाई, ये महा गोल्डन है, ये गोल्डन है, ठीक है। कर्नाटका में अच्छी वैकेंसीज हैं बच्चे। एमपी में 288 है, ठीक है। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में बच्चे 212, ठीक है। उड़ीसा 72, हरियाणा 267, ठीक है। जम्मू कश्मीर 88, हिमाचल प्रदेश 180, लद्दाख 50, पंजाब 180। क्लियर है। नेक्स्ट देख लेते हैं भाई, रखने की तो कोशिश सारी चीज़ें की है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा छोटा हो सा हो गया है, बट आप थोड़ा सा समझना, ठीक है। तमिलनाडु में बच्चे 171 है, पुडुचेरी 4 है, तेलंगाना में फाइव टू फाइव है, राजस्थान में वही वाह 940 है, ठीक है, राजस्थान में 940 है, ठीक है बच्चे। वेस्ट बंगाल में 114 है, ठीक है। अंडमान एंड निकोबार बच्चे 20 है, सिक्किम 4 है। सबसे ज़्यादा I think, I think नहीं पक्का बच्चे उत्तर प्रदेश में ही है, 1781, 1781 है बच्चे भाई, ये मानना पड़ेगा बॉस, ठीक है। और महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में बच्चे 100 है, दिल्ली में फोर सेवन, फोर थर्टी सेवन है, उत्तराखंड 215 है, अरुणाचल प्रदेश 69 है, असम 430 है, मणिपुर 26 है, मेघालय 77 है, मिजोरम 17, नागालैंड 40, त्रिपुरा 26, बिहार 415, झारखंड 165, केरला बच्चे 47 है, और लक्षद्वीप कितना है बच्चे, लक्षद्वीप का 3 है। तो टोटल जो वैकेंसीज है बच्चे 8283। क्लियर है, I hope भाई क्लियर होगा, ठीक है। टोटल वैकेंसीज आपके सामने मैंने रख दिए हैं इधर, टोटल 8283। बैकलॉग वैकेंसीज बच्चे 490 है, तो टोटल हो गया 8773। क्लियर है। नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चे पैटर्न। पैटर्न क्या रहता है वो मैं आपको बता देता हूँ। प्रीलिम्स का क्या है बच्चे, प्रीलिम्स का आपके सामने मैंने रख लिया है प्रीलिम्स का, ठीक है बच्चे। ऑब्जेक्टिव टेस्ट है, आप सब जानते हैं, 100 मार्क्स का होता है, ठीक है, ऑनलाइन होता है, ठीक है, और एक घंटे का होता है, और 3 सेक्शंस होते हैं। कैसे होते हैं बच्चे, एक इंग्लिश लैंग्वेज होता है, ठीक है, कि इंग्लिश में बच्चे आपको 30 क्वेश्चंस मिलेंगे, 30 मार्क्स के, 20 मिनट रहेगा, ठीक है। एक चीज़ मैं बता दूं, ये नोट है, थोड़ा सा याद रख लेना, there will be no sectional cut off. इसमें कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है कि भाई मेरे को क्वांट क्लियर ही करना है या ऐसा कुछ नहीं है बच्चे, ये चीज़ ध्यान रखना, इसमें कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं होती है। But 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 बच्चे इसमें जो टाइम होता है, क्या जो टाइम होता है वो सेक्शनल होता है। क्लियर है।
ये चीज़ ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। इसमें जो सेक्शनल होता है वो टाइमिंग होती है, ठीक है, कि आपको भाई थर्टी क्वेश्चंस हैं, थर्टी मार्क्स के हैं और बीस मिनट मिल रहे हैं इसमें, ठीक है। तो ये ये कह सकते हो ये टाइमर जो है वो सेक्शनल रहेगा, अभी ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स में आपको थर्टी क्वेश्चंस क्लियर करने हैं, क्लियर है। थर्टी फाइव क्वेश्चंस बच्चे, ठीक है, थर्टी फाइव मार्क्स के ही हैं, ट्वेंटी मिनट में इसको भी दिया गया है, ठीक है। और हंड्रेड जो सॉरी थर्टी फाइव क्वेश्चंस जो रीजनिंग के हैं बच्चे, न्यूमेरिकल एबिलिटी के, ठीक है, और रीजनिंग एबिलिटी बच्चे थर्टी फाइव है, ठीक है, तो वो भी ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स इनको दिए गए हैं, क्लियर है। सबको ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स दिए हैं भाई इन्होंने, ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। मैं इसको थोड़ा क्लीन कर देता हूँ, नहीं तो कहोगे सर इतना गंदा कर देते हैं आप, ठीक है। तो ध्यान रखना है बच्चे, टोटल क्वेश्चंस हंड्रेड रहेंगे, टोटल मार्क्स भी हंड्रेड रहेंगे और एक आवर इसको मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, क्लियर है। आई होप क्लियर होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं अभी। नेक्स्ट बच्चे मेंस एग्जाम का पैटर्न क्या है वो भी देख लेते हैं हम, ठीक है। मेंस एग्जाम का, मेंस का जो है आपको ध्यान रखना है बच्चे, हमारा जीए आता है जनरल अवेयरनेस, ठीक है। पैटर्न कुछ चेंज नहीं हुआ है, जो प्रीवियस ईयर था बच्चे सेम ही है। मुझे लगा शायद कुछ चेंज किया हो बट ऐसा कुछ नहीं है, सब सेम ही है, ठीक है। तो ध्यान रखना है नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे बच्चे फिफ्टी रहेंगे जीए के, ठीक है। और मार्क्स जो फिफ्टी का है, thirty five question thirty five minute में इसको करना होगा, क्लियर। जनरल इंग्लिश रहेगा बच्चे फोर्टी क्वेश्चंस रहेंगे, फोर्टी मार्क्स के रहेंगे, थर्टी फाइव मिनट मिलेगा, ठीक है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का जो रहेगा बच्चे फिफ्टी क्वेश्चंस रहेगा, फिफ्टी मार्क्स का रहेगा एंड फोर्टी फाइव मिनट मिलेगा आपको, ठीक है। Reasoning ability and computer aptitude, देखो कंप्यूटर अगर टाइम है तो आप इस पर वर्क करिए, आप इसको तो स्किप ही कर दीजिए, अगर टाइम है तो पढ़ लीजिए, अदरवाइज दो एकादक क्वेश्चन यहाँ से आता है तो यहाँ टाइम आप ज़्यादा मत देना, ठीक है। आप इस पर वर्क करिए भाई, ये आपको मार्क्स गेन कराएगी, ठीक है। ये आपका एक कह सकते हो सॉलिड पॉइंट है आपके पास, क्लियर है। नेक्स्ट देख लेते हैं भाई, नेक्स्ट है, नेक्स्ट बच्चे ये 50 मार्क्स का होता है रीजनिंग भी, ठीक है, और 60, सॉरी 50 क्वेश्चंस होते हैं और 60 मार्क्स के होते हैं बच्चे, ठीक है। और जो टाइम मिलता है वो 40-45 मिनट है। इन दोनों के लिए याद रखना, क्वांटिटेटिव यानी कि क्वांट के लिए और रीजनिंग के लिए आपको 45-45 मिनट मिलेंगे और जीए और इंग्लिश के लिए बच्चे 35-35 मिनट मिलेंगे। इसका मतलब इसको पूरा जो टोटल टाइम मिलेगा, इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस बच्चे रहेंगे वो 190 रहेंगे और मार्क्स जिनके रहेंगे 200 रहेंगे। और जो टोटल ड्यूरेशन यानी कि जो टोटल टाइम रहेगा दो घंटे चालीस मिनट यानी कि टू आवर्स फोर्टी मिनट रहेगा। क्लियर है? आई होप क्लियर होगा भाई। नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट है बच्चे, ये बोल रहे हैं एज लिमिट जो रहेगा नॉट बिलो ट्वेंटी ईयर्स, मतलब ट्वेंटी ईयर से नीचे नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। ट्वेंटी ईयर से ऊपर नहीं होना चाहिए, ये ये भी बोल रहे हैं जर्नल के लिए, ठीक है। मिनिमम जो आ, कह सकते हो ट्वेंटी होनी चाहिए, ट्वेंटी से नीचे नहीं होना चाहिए, ठीक है। बीस से ज़्यादा हो और अट्ठाईस एज से ऊपर नहीं हो, ट्वेंटी एट से ऊपर नहीं हो, क्लियर है। <clears throat> ये भी देख लेना, ये कुछ अपर एज लिमिट रिलैक्सेशन है बच्चे। रिलैक्सेशन में एस सी एस टी के लिए फाइव इयर्स का रहता है, आप लोग ऐड कर सकते हो इसमें, ठीक है। ट्वेंटी एट प्लस फाइव आप ऐड करेंगे तो थर्टी थ्री, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। ओ बी सी में बच्चे, ठीक है, थ्री इयर्स का रहेगा, ठीक है। एंड पी डब्ल्यू बी डी, ठीक है, टेन इयर्स का है बच्चे। P W D B D S C S T के लिए फिफ्टीन ईयर्स का है, P W B D O B C के लिए थर्टीन ईयर का है। क्लियर है? I hope भाई क्लियर होगा, आपके सामने है सारी चीज़ें, ठीक है। अच्छी क्वालिटी अगर नहीं आ रहा है डाउट, अगर लग रहा है कि भाई कुछ क्लीन नहीं दिख रहा है तो क्वालिटी को सेवेंटी सेवन ट्वेंटी कर लीजिएगा। क्लियर है, सब चीज़ क्लियर हो जाएगी। नेक्स्ट देख लेते हैं एस बी आई की बच्चे, ये सैलरी स्लिप है, ठीक है, ये एक सैलरी स्लिप है, मैं आपके सामने रख दूं, ठीक है। तो मैं ज़्यादा कुछ डिस्कस नहीं करूंगा बच्ची, बस ये ध्यान रखिए इसमें कि भाई सारा काट पीट के सारा चीज़ें इसमें सब कह सकते हो पे करके, ठीक है, बेसिक पे वगैरह जो भी रहता है बच्चे, पीएफ वगैरह कट होने के बाद जो हमारा टोटल जो ये स्लिप है बच्चे जून मंथ की है, जून 2023 की है, ठीक है, जिसमें थर्टी थ्री थाउजेंड होम पे रहेगा, मतलब टेक होम पे, मतलब जो अमाउंट हमें आया था सैलरी का वो उस कितना आया था बच्चे, थर्टी थ्री थाउजेंड। मैंने कहा था बच्चे थर्टी फाइव के आसपास ही रहता है, अराउंड रहता है, आसपास रहता है, थर्टी फाइव या फिर आ, मतलब ऊपर नीचे हो जाता है, बट इतना ही रहता है, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा बच्चे, ठीक है, जो कह सकते हो अप्रेंटिस, एसबीआई अप्रेंटिस वाले एस्पिरेंट्स हैं मेरे, ठीक है, ठीक है, अप्रेंटिस याद रखना है बच्चे, ठीक है, जो अप्रेंटिस वाले बच्चे हैं हमारे, ठीक है, उनका क्या है, जो ट्रेनिंग वगैरह कर चुके हैं, ट्रेनिंग, ठीक है बच्चे, ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है बच्चे, ठीक है, ये ध्यान रखना है, ट्रेनिंग, ठीक है भाई, ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है, कि जो ट्रेंड है, जो बच्चे ट्रेंड है, मतलब जिन्होंने कह सकते हो कि ट्रेनिंग कर रहे हैं, ठीक है, मतलब कह सकते हो इकतीस दस सन दो हज़ार तेईस से पहले तक, ठीक है, इकतीस दस तक, ठीक है। अगर उन्होंने ट्रेंड ट्रेनिंग ले रखी है, ठीक है, अप्रेंटिस जो बच्चे हैं, तो उनको 2.5 मार्क्स का, कितने का बच्चे, 2.5% मार्क्स का क्या होगा बच्चे, इंक्रीजमेंट होगा, उनके मार्क्स में इंक्रीजमेंट होगा, ठीक है। तो आप थोड़ा सा समझिए बात को कि भाई जो लोग बच्चे जिनके पास अपॉर्चुनिटी नहीं होती है वो इसके साथ जाते हैं, तो वो कह सकते हो कि भाई मेहनत का उनको मिलेगा, ठीक है। तो 2.5% मार्क्स का मतलब है कि जस्ट इमेजिन अगर SBI apprentice का कोई बच्चा जो है ट्रेनिंग किया हुआ है, ठीक है, उसने ट्रेनिंग की है और उसका 70 मार्क्स आ गया, जस्ट इमेजिन, तो उसमें ये 2.5% मार्क्स मतलब 5 नंबर इसमें ऐड करके इसको 75 प्रोवाइड करेंगे। क्लियर, ये है इसका मीन्स। I hope भाई क्लियर होगा जो मैं कहना चाह रहा हूँ। नेक्स्ट देख लेते हैं भाई, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चे प्रीलिम्स कट ऑफ है आपके सामने है, ठीक है, प्रीलिम्स कट ऑफ है आपके सामने है। मैं चाहता हूँ आप खुद से चीज़ों को देखिए, ठीक है, एक बार अच्छे से। बट एक चीज़ मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ कि अगर आप अगर आप 70, ठीक है, 70 आपका जो अभी टारगेट होना चाहिए बच्चे वो 75 मार्क्स का होना चाहिए, ठीक है। अभी आप कुछ मत देखिए, इतना टारगेट बनाइए कि हमें बस 75 हमारा टारगेट होना चाहिए, ठीक है। वो आप कहाँ मेहनत करते हो, कैसे करते हो, वो आप खुद से डिसाइड करिए, बट हमारा मेन टारगेट 75 है, ठीक है। तो इस पर वर्क करना है आपको, इस पर वर्क करना है भाई, कैसे भी करिए स्कोर लेकर आइए। अगर इतना स्कोर आ रहा है तो आपकी कट ऑफ क्लियर है, इसमें कोई डाउट नहीं है। मोस्टली जो मैंने देखा है वो 70 के लमसम ही रहता है, 70 प्लस ही रहता है बच्चे। तो मैं 75 का आपको टारगेट बनाता हूँ, बनाकर दे रहा हूँ कि आप इतना रखिए, ठीक है। आपको कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपका कोई सिलेक्शन नहीं रोक सकता, ट्रस्ट मी, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो मैं मोस्टली जो आपको रखना है बच्चे, ठीक है, वो 70 प्लस यानी कि 75 तक का टारगेट बना के रखिए। क्लियर है? नेक्स्ट चलते हैं भाई। नेक्स्ट आप मेंस का कट ऑफ दे दिया है हमने, ठीक है। हम चाहते हैं कि भाई आप थोड़ा सेल्फ से इसको स्टडी करिए, ठीक है, आप खुद भी देखिएगा, बट कह सकते हो। और ये बच्चे ये जर्नल के बेस पर हम बता रहे हैं, जर्नल के लिए सेवेंटी, 75 का टारगेट रखिए, ठीक है, जर्नल के बेस पर बता रहे हैं इसको हम, ठीक है। कहीं सोचो आप कि भाई एस सी वाले भी मतलब, तो मैं आपको बता दूं कि 75 का टारगेट है, वो जर्नल के बेस पर बता रहे हैं, तो आप ध्यान रखना है, आपको इतना बनाकर रखना है मार्क्स को। क्लियर है? नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चों, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए।
आपको क्वालिफिकेशन मैं बता दूं, आपको क्वालिफिकेशन जो होनी चाहिए वो बस आप ग्रेजुएट होने चाहिए, ठीक है, आप ग्रेजुएट हो, ठीक है, ग्रेजुएशन आपका अगर कंप्लीट भी आपने, फ़र्क नहीं पड़ता आपने बीए करा है भाई, बीबीए किया है, बीसीए किया है, एनीथिंग कुछ भी चलेगा, बट आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। कब तक बच्चे? इकतीस बारह सन दो हज़ार तेईस तक आपकी क्वालिफिकेशन, आपकी डिग्री अगर नहीं भी मिली है कोई दिक्कत नहीं है, बट आपका एग्जाम हो गया हो, एक दो मंथ अगर बाद भी मिलेगी कोई दिक्कत नहीं है, आपका रिजल्ट होना चाहिए तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। क्लियर है? इस डेट तक आपका हो जाना चाहिए। क्लियर है बच्चे? I hope भाई क्लियर होगा। फीस आप सब जानते हो सेवन फिफ्टी है, ठीक है। एक चीज़ मैं आप सबको और बताना चाहता हूँ भाई, ठीक है, जो आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है, और वो क्या है, वो मुझे याद आ रहा है कि भाई <clears throat> कैसे कैसे चीज़ों को करना है, ठीक है। तो एक चीज़ और ध्यान रखना है कि जस्ट इमेजिन बच्चे, आपका रीजनिंग, मैं आपके कुछ सेक्शन डिस्कस कर देता हूँ कैसे चीज़ें करनी है। रीजनिंग हो गया बच्चे, रीजनिंग, ठीक है, रीजनिंग हो गया, क्वांट हो गया, ठीक, क्वांट हो गया, इंग्लिश हो गया बच्चे, इंग्लिश हो गया, क्लियर, रीजनिंग, क्वांट, इंग्लिश, ठीक है बच्चे। अगर आप इसमें आपका जो टारगेट होना चाहिए, ठीक है बच्चे, टारगेट वो थर्टी प्लस यानी कि थर्टी वन या थर्टी टू, ये आपको इसमें मार्क्स खींचने हैं, ठीक है। कितना कर सकते हो वो आप डिसाइड करिए। आपका टारगेट इकतीस बत्तीस होना चाहिए समथिंग, ठीक है। क्वांट में आपका क्या होना चाहिए, क्वांट, क्वांट में आपको ट्वेंटी फाइव से आपका टारगेट समथिंग होना चाहिए, ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी एट तक, ठीक है, इतना भी चलेगा, ठीक है, आप इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपको मैं अभी प्लस करके दिखाऊंगा फिर, ठीक है, कितना हो रहा है अभी, मान लेते हैं थर्टी टू आपका रीजनिंग में आ जाता है, रीजनिंग में थर्टी टू आ गया, ठीक है। इसमें आपको पकड़ बनानी है भाई, ये चीज़ ध्यान रखना है, क्योंकि मुझे पता है इंग्लिश में आप बहुत अच्छा ही करके आओगे, इसलिए मैं पहले ही बता रहा हूँ कि इसमें पकड़ बना के रखना, ठीक है, क्योंकि इसमें ज़्यादा अच्छा कर दोगे तो वो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो क्वांट में आपको अगर इमेजिन करिए आपको ट्वेंटी फाइव आ गया, ठीक है बच्चे, ट्वेंटी फाइव ये कितना हो रहा है, ठीक है, फाइव ये सेवन हो गया, ठीक है, थ्री टू कितना हो रहा है, फिफ्टी सेवन, ठीक है। अब फिफ्टी सेवन में बच्चे अगर हम सेवनटीन भी अगर मान लेते हैं, हम ट्वेंटी क्वेश्चंस भी लेकर आ रहे हैं, ठीक है, कितना बच्चे ट्वेंटी, ट्वेंटी भी नहीं ला रहे हैं, अगर एटीन भी क्वेश्चंस अगर हम इंग्लिश में लेकर आ रहे हैं, कितना हो रहा है, खुद जोड़िए आप, सेवन सेवन फोर्टीन, फिफ्टीन का फाइव हो गया बच्चे, फाइव और एक सिक्स हो गया और एक सेवन, सेवेंटी फाइव मार्क्स हो गया बच्चे, ठीक है, क्लियर है।
बस हमें ये टारगेट रखना है। अगर इंग्लिश में हमारा 18 भी जा रहा है कोई दिक्कत नहीं है, बट हमारा क्वांट में 25, ठीक है, और रीजनिंग में अगर आप ऊपर नीचे भी करना चाहते हो, अगर आप यहाँ पर मान लो आपको लग रहा है क्वांट में आप भाई 28 ला सकते हो, ठीक है, 28 ला सकते हो, तो आप यहाँ कम कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि मेरा ये सब्जेक्ट अच्छा नहीं है भाई, तो वहाँ पर आप उसको कम कर दीजिए कि भाई आप यहाँ पर अच्छे मार्क्स लेकर नहीं आ पाओगे, तो यहाँ पर हम कर देते हैं भाई 25 कर देते हैं यहाँ पर, या 26 या 27 कर देते हैं, इस तरीके से, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि आपको ऐसा टारगेट करना है बच्चे कि आपको 75 तक पहुँचना है, ठीक है, यही आपका मेन टारगेट है, तभी चीज़ें हो पाएंगी, ठीक है। क्लियर है? I hope भाई क्लियर हो गई सारी चीज़ें। और अगर कोई भी डाउट है बच्चे आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, ठीक है, बेफिक्र होके, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भाई आपके लिए ही है, आपके पास, ठीक है, ऑलवेज। और मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि भाई हम मान के चलते हैं बच्चे कि 50 डेज़ हैं हमारे पास, 40 या 50 डेज़, सॉरी, 45 या 45 से 50 टू 45 डेज़ मान सकते हैं हम लोग, ठीक है। आप इसको एक ऐसे शेड्यूल में टारगेट बनाइए बच्चे, दिन रात एक कर दीजिए इसके लिए, ऐसा शेड्यूल सेट कर दीजिए कि बस कुछ नहीं, हमें सिर्फ अपना सिलेक्शन देखना है भाई, दुनिया को भूल जाइए, सब चीज़ एक साइड रख दीजिए, बस अपना सपने के लिए जी जान लगा दीजिए। डेफिनेटली सिलेक्शन होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई शक नहीं है भाई, क्योंकि आपकी मेहनत है ना, आपको ज़रूर रिजल्ट देगी, ठीक है। तो जो टाइम है ना, बस इसमें लगा दीजिए, घुस जाइए अच्छे से, सब कुछ भूल जाइए, बस भूल जाइए कि कुछ करना भी है। बस 2 मंथ के लिए जो मुझे ये जो डेज है ना, इसको 45 को 90, ठीक है, नाइन, 45 डेज को आपको 90 क्रिएट करना है, 90, और 90 डेज को ऐसे क्रिएट करना है भाई कि इसमें आपको अपने हेल्थ भी देखनी है, बट अपना कैरियर आपके लिए बहुत मोस्ट होना चाहिए। क्लियर है? तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए और इसको थोड़ा कंटिन्यू करिए, एक अच्छा शेड्यूल बनाइए, ठीक है, डेली मॉक दीजिए बच्चे, एनालिसिस करिए, और अपने सबसे बड़ी बात, एक most important point, weak point, ठीक है बच्चे, वीक पॉइंट पर वर्क करिए, आप लोग वीक पॉइंट पर वर्क करिए, क्लियर है, वर्क करिए इस पर, ठीक है, जो आपका वीक पॉइंट है इस पर वर्क करिए, क्योंकि आपसे अच्छा कोई नहीं जानता कि आप कहाँ पर जाकर डर जाते हो, क्या किस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन देखकर आप आ, कह सकते हो बहुत तरी, बुरी तरीके से आप सोचते हो नहीं भाई नहीं होगा, हमें एक डर सा बैठ जाता है, तो उससे आपको फाइट करना है, वही आपको सिलेक्शन दिलाएगा, ठीक है। आप अपने वीक पॉइंट पर वर्क करिए, वही आपको सिलेक्शन दिलाएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। एक चीज़ और मैं बता दूं बच्चे कि आप लोग जीए के लिए मैं आपको फिर से एक चीज़ बता दूं, जीए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई, क्योंकि यहाँ आप वहाँ से यहाँ से निकल जाते हो बट आपका ये सेक्शन रहता है जनरल अवेयरनेस, मतलब जीए। जीए में क्या करना है बच्चे, मैं 18, ठीक है, सॉरी नाइनटीन, ठीक है, 19 नवंबर से, ठीक है, डेली करंट अफेयर क्लास ले आ रहा हूँ, लेकर आ रहा हूँ, daily C A live class, C A live class at eight eight A M बच्चे, ठीक है। इसमें विद डिटेल और फैक्ट के साथ डिस्कस करेंगे, विद फैक्ट और डिटेल्स के साथ, ठीक है, प्लस डिटेल्स के साथ सब कुछ आपको इसमें प्रोवाइड किया जाएगा। क्लियर है? ये आपको डेली वाला कंटिन्यू रखना है। आपको क्या करना है भाई, लास्ट मैं आपको एक चीज़ बता दूं, लास्ट सिक्स मंथ इसमें इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। मैंने आपको कहा था IBPS PO mains में कि लास्ट थ्री मंथ्स का पढ़िए, आपने देख लिया होगा, सब थ्री मंथ से ही था मोस्टली, ठीक है, मतलब 99% कह सकते हो भाई थ्री मंथ से ही था, जिस तरीके के क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो इसमें बच्चे क्या होता है, SBI Clerk में ऑलवेज लास्ट सिक्स मंथ का पूछता है, तो आप सितंबर से, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, बच्चे कह सकते हो कि भाई सितंबर से आपको शुरू करना है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे सर सितंबर से कैसे शुरू करें, तो आप हमारा वीकली पीडीएफ भी आता है हमारा वीकली, ठीक है, विद फैक्ट और एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है, विद वीकली भी आता है, वीकली, डेली एंड मंथली हमारा फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप हमारा गूगल करिए APARCHIT Exam Warriors, वहाँ जाकर आप सारी पीडीएफ्स डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, ठीक है। यहाँ से वीकली पीडीएफ फॉलो कर लीजिए, ठीक है, प्रीवियस मंथ का। बाकी आप ये वाला डेली वाला करिए क्योंकि रिसेंट मंथ का मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो आप इसको ज्वाइन करिए क्या 19 से। बाकी अभी जो अगर आप नवंबर से पहले का देखना चाहते हो तो वो फर्स्ट नवंबर से 19 तक का, तो वो आपको अपलोडेड मिल जाएगा, बट वो रिकॉर्डेड फॉर्म में दे रहे हैं हम, अभी लाइव क्लास हम नहीं ले रहे हैं बच्चे, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। और डेली करंट अफेयर आपको डेली, वीकली, मंथली, डेली आपको यहाँ मिलेगा। सेशन की पीडीएफ आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाया करेगी, ठीक है। लास्ट सिक्स मंथ का आपको पढ़ना है, इसके लिए SBI Clerk के लिए ये ध्यान रखिए, सितंबर से आप स्टार्ट करिए बच्चे, सितंबर से, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ भाई कि सितंबर से अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, तो एक चीज़ आपको बहुत अच्छे से एक्टिव होकर दिमाग में रख लेनी है कि भाई चीज़ों को हमेशा फैक्ट के साथ भी पढ़िए। और हम लोग SBI Clerk से पहले भी, जैसे अभी हम रिसेंटली SBI PO और I B RBI assistant के लिए एक अपरचित सुपर पेड बूस्टर रिलीज़ कर रहे हैं, ठीक है, और वो ट्वेंटी नवंबर तक कर देंगे, ठीक है, ट्वेंटी नवंबर को रिलीज़ कर देंगे, ठीक है, Aparchit super booster for SBI PO and RBI assistant, ठीक है। और SBI Clerk के लिए बच्चे before one month you can purchase it, means कि आप एक मंथ पहले आप उसको परचेस कर सकते हो हमारी official site Aparchit Exam Warriors से, ठीक है। उस बूस्टर में क्या रहता है वो मैं आपको उसी टाइम डिस्कस करूंगा बहुत अच्छे से, बहुत सारी चीज़ें बाय वन बाय, ठीक है। तो I hope भाई सारी चीज़ें क्लियर होंगी। बाकी आप इसको करिए, डेली वाला आप मेरे साथ आइए, जुड़िए, ठीक है, उसको करिए। बाकी एसबीआई के लिए भी मैं ज़रूर एक अच्छी सीरीज़ लेकर आऊँगा जिसमें मोस्ट EXPECTED QUESTIONS के साथ हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। I hope सारी चीज़ें क्लियर होंगी भाई। और 18 नवंबर से सब लाइव क्लास ज्वाइन करिए, ठीक है। अगर कुछ नीड है या लग रहा है कि भाई कुछ और चाहिए तो वो भी बताइएगा, हम आपके साथ हैं हर जगह हर एक कंडीशन में। बाकी अगर सेशन पसंद आ रहा है बच्चे तो सेशन को ज़रूर लाइक करिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care and फिर मिलते हैं बच्चे नेक्स्ट सेशन में। क्लियर है? और भाई एक चीज़ और मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ कि प्लीज़ अब वेट मत करिए, खुद के सपनों के लिए कुछ करिए, अपनी फैमिली के लिए कुछ करिए, जी जान लगा दीजिए और करके दिखाइए। साइलेंट रहिए, किसी को कुछ मत कहिए। जब सिलेक्शन हो जाएगा दुनिया को पता लग जाएगा कि आप कहाँ स्टेबल हो, ठीक है। सो मैं यहीं पर सेशन को फिनिश करता हूँ बच्चे। और भाई डेली लाइव क्लास का टाइम मैं फिर से बता दूँ, एट ए एम पर आपको 19 नवंबर से मॉर्निंग में ज्वाइन करना है और वो उसमें मोस्ट EXPECTED QUESTIONS रहा करेंगे जो आपका हर एक एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो मैं सेशन को फिनिश करता हूँ, तब तक के लिए bye bye, take care and please do it fast. अब वेट मत करना, कल पर डिपेंड मत रहना, वरना कभी वो कल नहीं आएगा। So please do it now, just now.